स्वागत है दोस्तों I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, खबर तो आपको पहले ही मिल गई होगी, ठीक है? और जैसे कि मैंने आपको बार बार कहा है, अगस्त फ़र्स्ट वीक तक रिजल्ट नोटिफिकेशन आया, तब तक मैंने वीडियो बनाया, उसके बाद नहीं आया तो मैंने आपको खुद बोल दिया था कि पता नहीं अब आएगा कि नहीं आएगा, या कभी भी सरप्राइज़ आपको मिल सकता है। तो दोस्तों, जैसे आपको पता होगा कि ऑलरेडी वैकेंसी 5000 प्लस है तो आप लोग ये वीडियो को एंड तक देखें, मैं सारा स्टेट का डिस्कस करूँगा, स्पेशली नॉर्थ ईस्ट का भी डिस्कस करूँगा। और आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे आ, क्या इसमें कमेंट कर सकते हो। कुछ डाउट हुआ तो मैं कल फिर एसबीआई पे इस पे वीडियो लेके आऊँगा। तो आज चलिए हम लोग वैकेंसी पे देखते हैं, ठीक है? तो ये मैं सरकारी रिज़ल्ट का ऐप से हूँ, देख रहा हूँ। तो मतलब अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है आपका बिगनिंग डेट है सात सात तारीख से आपका बिगनिंग है, ट्वेंटी सेवन तक आपका लास्ट डेट है, ठीक है। उसके बाद है आपका प्रीलिम्स नवंबर में है, दिसंबर आपका, दिसंबर में आपका मेंस या जनवरी फ़र्स्ट वीक में आपका मेंस हो सकता है। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का फ़ीस आपका सेवन फिफ्टी दिया है और बाकी सब कैटेगरी के लिए ज़ीरो है। उसके बाद एज की बात करें तो एज एज ऑन वन एट आपकी एज ट्वेंटी एट होनी चाहिए मैक्सिमम या और ट्वेंटी। तो पाँच हज़ार आठ वैकेंसी है टोटल और आगे जाके इंक्रीज़ होने के भी चांसेस हैं, ठीक है। तो उसके बाद जनरल की बात करें तो जनरल की वैकेंसी टू टू फोर्टी थ्री है। तो ये श्योरिटी है कि आपका वैकेंसी इंक्रीज़ होने वाला है, आगे जाके इंक्रीज़ ज़रूर होगी आपकी वैकेंसी। ओबीसी का वन वन सिक्स फाइव है, ई डब्ल्यू एस का फोर नाइन्टी, एस सी का सेवन फोर्टी थ्री, एस टी का फोर सिक्सटी सेवन है, मिलाकर आपका फाइव थाउजेंड एट वैकेंसी है, ठीक है। और इसमें है कि आपको लैंग्वेज जाननी चाहिए, स्पेशली अगर आप नॉर्थ ईस्ट से सोच रहे हो अप्लाई करने का, तो एक बात याद रख लेना एसबीआई का, एसबीआई आपको एलपीटी में टर्मिनेट कर देंगे लैंग्वेज नहीं आता है तो, ठीक है। अगर आप अवेयर हैं तो सावधानी से आप एग्ज़ाम दें और वो स्टेट चूज़ करें जहाँ की आपको लैंग्वेज आती है। आईबीपीएस क्लर्क में जैसे मैंने आपको बताया है कि कुछ आपको रिलैक्सेशन मिल जाता है, लेकिन एसबीआई में जितना मैंने देखा है बहुत ही कम चांस रहता है रिलैक्सेशन का, आपको एलपीटी में फ़ेल कर दिया जाएगा, ठीक है, मैक्सिमम चांस रहते हैं फेल कर देने का। उसके बाद अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश में, देखिए वैकेंसी बहुत कम है लेकिन इंक्रीज़ होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो उत्तर प्रदेश में है आपका टू, टू देख सकते हैं आप लोग, बाकी आप लोग ऑलरेडी देख लिए होंगे, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान हो गया, दिल्ली हो गया, उत्तराखंड हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, तेलंगाना हो गया, अंडमान निकोबार आइलैंड हो गया, ठीक है। अंडमान निकोबार आइलैंड में भी आप भर सकते हैं, नॉर्थ ईस्ट वालों के लिए मैं कहना चाहता हूँ, ठीक है, आप यहाँ से भी फिलअप कर सकते हैं। अंडमान निकोबार आइलैंड वैकेंसी कम है लेकिन फिलअप कर सकते हैं आप। उसके बाद हिमाचल प्रदेश हो गया, हिमाचल प्रदेश में भी आप फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। हिमाचल प्रदेश और नॉर्थ ईस्ट वालों के लिए मैं बताता हूँ, अंडमान निकोबार आइलैंड हो गया आपके लिए, ठीक है। उसके बाद हो गया आपके लिए सिक्किम, सिक्किम से आप फिलअप कर सकते हो, ठीक है। सिक्किम में अच्छी खासी वैकेंसी है, ट्वेंटी सिक्स टोटल वैकेंसी है, तो जो कि बहुत ही अच्छी वैकेंसी बोली जाती है, ट्वेंटी सिक्स बहुत अच्छी वैकेंसी होती है। उसके बाद अगर बात करें तो आप लक्षद्वीप, लक्षद्वीप से फिलअप कर सकते हैं, लेकिन लैंग्वेज का अगर आता है तो। उसके बाद गोवा भी आप फिलअप कर सकते हैं, बहुत कैंडिडेट गोवा फिलअप करते हैं तो गोवा फिलअप कर सकते हैं। असम में इंक्रीज़ होने के चांसेस है वैकेंसी और भी, तो असम में अभी जितना है टू फिफ्टी एट है, तो मैं डिटेल में वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा, ये मैं बस अभी बता रहा हूँ। तो असम से भी आप फिलअप कर सकते हो। अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में कुल फिफ्टीन वैकेंसी है, जनरल का सेवन वैकेंसी है, तो यहाँ पर भी नॉर्थ ईस्ट कैंडिडेट आप लोग हो यहाँ से भर सकते हो। और यहाँ पे इंग्लिश है तो मैक्सिमम कैंडिडेट बाहर से भी आते हैं, ठीक है। तो मणिपुर हो गया आपका, और बाहर से आते हैं क्या, इसमें आपका एग्ज़ाम सेंटर एक ही एक ही जगह से आपको देना है, ठीक है। जो स्टेट में हो आप वहीं से एग्ज़ाम सेंटर, आप कोई भी स्टेट का फिलअप कर रहे हो लेकिन सेंटर आप होम स्टेट का दे सकते हो, तो आप समझ गए होंगे। तो मणिपुर हो गया, मणिपुरी है इसमें, ठीक है। जो कि अगर आप सोच रहे होंगे बिहार, यूपी, दिल्ली, राजस्थान से आके मणिपुर में देने के लिए तो आपका सिलेक्शन हो जाए तो बहुत रेयर चांस है आपका सिलेक्शन होगा, क्योंकि एलपीटी में आपको मणिपुरी इतना इजी लैंग्वेज नहीं है। हम लोग खुद नॉर्थ ईस्ट में रहते हैं तो हम लोग को खुद मतलब नॉर्थ ईस्ट का सारा लैंग्वेज नहीं आता है, और जो बाहर से आएंगे तो उनको बहुत तकलीफ़ होगा। मेघालय में हो गया इंग्लिश, गारो, खासी, तीन है, तीन, तीन लैंग्वेज है इसमें, ठीक है। तो ये लैंग्वेज में मतलब एक लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। तो यहाँ पर आपकी जनरल की दस वैकेंसी है, बहुत अच्छी वैकेंसी है इस बार जनरल के लिए। तो मिज़ोरम, मिज़ोरम में मिज़ो आना चाहिए आपको, ठीक है, मिज़ो आना चाहिए आपको। तो यहाँ पर भी आपका जनरल का पाँच वैकेंसी है। नागालैंड का आपका इंग्लिश रहता है तो इंग्लिश जनरल का सात वैकेंसी है। त्रिपुरा का हो गया आपका जनरल का इंक्रीज़ होने का चांसेस है त्रिपुरा में। गुजरात हो गया आपका दामन दीव, दामन दीव भी आप फिलअप कर सकते हैं चाहे तो। तो कर्नाटका हो गया। तो ये सब आपका डिटेल रहा, ठीक है, मतलब ये सब डिटेल है आपका, मैंने बता दिया है आपको, ठीक है। आप समझ गए होंगे कि मैंने क्या कहा, कितना कितना वैकेंसी है। अब देखिए ये सब है, अब नॉर्थ ईस्ट वालों के लिए मैंने बता दिया। बहुत सारे लोग, मैं बोलता हूँ, लिख के बोलता हूँ, बाहर से टारगेट करेंगे नॉर्थ ईस्ट को, तो आपको घर घबराना नहीं है, ठीक है। क्योंकि देखिए बहुत बड़ा लॉ लॉस होगा बाहर के कैंडिडेट को अगर बाहर से वो अप्लाई करेंगे, क्योंकि आगे जाके इतना मैं श्योरिटी देता हूँ कि जनरल की वैकेंसी इंक्रीज़ होगी, ठीक है, इंक्रीज़ होगी। और बहुत सारे कैंडिडेट जो सोच रहे हैं कि यहाँ से अप्लाई करेंगे, तो अगर वैकेंसी बाहर में इंक्रीज़ होगी तो क्या होगा कि वहाँ की कट ऑफ लो जाएगी, ठीक है, और सिलेक्शन बहुत जिसका कम अटेम्प्ट है उनका भी चांस हो जाएगा होने का। लेकिन देखिए नॉर्थ ईस्ट को सब लाइटली लेते हैं, लेकिन यहाँ पे कट ऑफ, मैं एक बात बता दूँ, अगर आप नए हो तो यहाँ पे कट ऑफ एवरेज सेवेंटी चल रहा है आजकल एसबीआई में सेवेंटी प्लस चल रहा है, average on average seventy plus चल रहा है। तो आप लोग ये मत सोचना कि बाहर से हो तो यहाँ पे कट ऑफ थर्टी फोर्टी जाती है, वो ज़माना गया। और जो मिज़ोरम का टू पॉइंट फाइव गया है ना, रीज़न होता है टू पॉइंट फाइव जाने का, क्यों मैं कह रहा हूँ, टू पॉइंट फाइव प्रीलिम्स में गया था, ठीक है, लेकिन आपका मेंस में स्टैंडर्ड कट ऑफ होगा सेवेंटी प्लस। और एक बात है, अगर आप मेंस क्लियर करते हो ना, आपको एलपीटी में वाट लगा देगा यार, एक बात याद रख लेना मेरा, वो आपकी मर्ज़ी है, आप बोलेंगे कि मेरा भाई है, ये है, मेरा दोस्त है, वो है, लेकिन पर्सनली मैं देखा हूँ, मैं जानता हूँ ना, आपको वो जब कटिंग लगा के देंगे ना मणिपुरी का लैंग्वेज का कटिंग न्यूज़पेपर से, और बोलेंगे वो मणिपुरी लैंग्वेज को आप ट्रांसलेट करिए इंग्लिश में या कोई भी आ, हिंदी में, आप ट्रांसलेट करके समझाइए कि क्या लिखा है वहाँ पर, या उसका मीनिंग आपको बोल देगा कि उसको आप मणिपुरी में लिखिए, तो आप आप क्या करोगे उस वक्त, आपकी मर्ज़ी, वो डिपेंड करती है आप पर, ठीक है। आप लैंग्वेज सीखना सकते हो, सीख सकते हो, जो भी करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन वो जब टाइम आएगा ना टेस्ट का, उस टाइम आपको अफसोस हो सकता है। इसलिए आप सावधानी से सोच समझ कर, अभी हड़बड़ाए नहीं, अभी टाइम है ट्वेंटी सेवन तक, सोच समझ कर फॉर्म फिलअप करें। लेकिन जो नॉर्थ ईस्ट में पार्टिकुलरली है उनके लिए बहुत खुशी की बात है कि वैकेंसी आई है, आप लोग अपने स्टेट से फिलअप करें, मेघालय से मेघालय से फिलअप करें, नागालैंड से नागालैंड से फिलअप करें, मिज़ोरम से मिज़ोरम से फिलअप करें। स्पेशली अगर आप वो पार्टिकुलर स्टेट से हैं तो आपको एडवांटेज मिल सकता है, ठीक है। क्योंकि मान लो आप मिज़ोरम से हो, आप वहीं पर पढ़े हो, पढ़ाई लिखाई किए हो, वहीं से लोकल हो, वहीं से लैंग्वेज भले ही आपको पूरा नहीं आता है, लेकिन आप रहते हो, लेकिन जो रहता है वहाँ पे उनको लगभग बोलना आप समझना आता है, तो उससे आपको एडवांटेज मिल सकता है। तो आप लोग फिलअप खुद के स्टेट से कर सकते हैं, तो आप लोग घबराए नहीं। मैं आज लाइव आऊँगा ग्यारह बारह बजे, ग्यारह बजे बोला हूँ तो ग्यारह बजे तक मैं लाइव आऊँगा, आप लोग हो सके तो आना, ठीक है। कुछ एक घंटे दो घंटे बाद मैं लाइव आऊँगा, तो कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, आप लोग पूछ सकते हैं। तो ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद था कि आप लोगों को डिटेल दे सकूँ, बता सकूँ कुछ इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों अगर आप बाहर से तो ये मत सोचना नॉर्थ ईस्ट में कट ऑफ लो जाता है तो यहाँ से अप्लाई करें, ये सोच के कभी अप्लाई मत करना, मैं ये कहता हूँ, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में भी आजकल कट ऑफ यार, आप अगर नॉर्थ ईस्ट के हो तो आपको पता होगा कि मैं क्या कह रहा हूँ, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट को सब लोग लाइटली ले, ले रहे हैं और cut off seventy plus sixty five plus जा रहा है, ठीक है। सिक्सटी फाइव प्लस रेयर हो गया आजकल, सेवेंटी प्लस ट्रेंड में चल रहा है। तो I hope आप समझ गए होंगे मेरी बात। अगर आप पूरा वीडियो देखें थैंक यू सो मच, और हो सके तो आप लोग कोई ग्रुप में शेयर कर सकें तो शेयर करके हमें सपोर्ट करें।
ठीक है, वन के सब्सक्राइबर होने वाले हैं हमारे। वो मतलब एक होता है ना, मतलब कुछ ये नहीं है, लेकिन अच्छा लगता है यार जो भी है। मतलब आप लोग करो सब्सक्राइब या ना करो, मैं, मैं रिक्वेस्ट नहीं करूँगा, आप लोगों की मर्ज़ी है। अगर हेल्प हो रही है तो आप लोग करें, नहीं हो रही है तो आप लोग जो है चैनल पर वो भी अनसब्सक्राइब करके आप जा सकते हैं, ठीक है। मैं, मेरा मकसद रहता है कि दस लोग भी देखें ये वीडियो तो बस उसको सही जानकारी दे सकूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और कोई डाउट हो तो मैं ज़रूर लेके आऊँगा।